नमस्कार दोस्तों, आज है twenty seventh of May two thousand twenty two और यहाँ पर कल थी फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट की वीकली एक्सपायरी, जिसमें यहाँ पर मार्केट में अच्छी स्ट्रेंथ देखने को मिली। यहाँ पर सेंसेक्स ने 503 पॉइंट की स्ट्रेट पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। निफ्टी इंडेक्स की बात करें तो 144 पॉइंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। बैंक निफ्टी ने भी यहाँ पर अच्छी स्ट्रेंथ दिखाई है और यहाँ पर 755 पॉइंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। निफ्टी मिड कैप की बात करें तो तीन सौ बासठ पॉइंट की स्ट्रेट पॉजिटिव क्लोजिंग यहाँ पर दिखाई। तो ओवरऑल यहाँ पर इंडेक्सेस को देखा जाए तो यहाँ पर अच्छी स्ट्रेंथ इंडेक्सेस में हमें देखने को मिली और यहाँ पर वीकली एक्सपायरी में अच्छे मूव भी हमें इन इंडेक्स में देखने को मिले। एडवांस डिक्लाइन रेशियो को यहाँ पर देखें तो एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम लाइन पर प्लॉट हो रहे हैं। यहाँ एफ सेगमेंट के top gainers की बात करें तो इंटरग्लोब एवीआई ने यहाँ पर एक सौ सत्तर रुपये की यहाँ पर तेजी दिखाई। इसके बाद यहाँ पर टोरेंट फार्मा है, जिसने भी यहाँ पर दो सौ छियासठ पॉइंट एक पाँच रुपये की तेजी दिखाई है। डॉक्टर लाल पैथ लैब ने भी यहाँ पर एक सौ चौहत्तर पॉइंट दो पाँच रुपये की तेजी दिखाई है और इस स्टॉक में भी हमें यहाँ पर स्ट्रेंथ देखने को मिली। इसके बाद महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस ने भी दस पॉइंट चार जीरो रुपये की तेजी दिखाई है। इस प्रकार एफ एन ओ सेगमेंट के top gainers रहे। Top losers की बात करें एफ एन ओ सेगमेंट में तो यहाँ पर top losers में है हेवल्स इंडिया, जिसने यहाँ पर छप्पन पॉइंट सात जीरो रुपये की गिरावट देखने को मिली। चंबल फर्टिलाइजर्स में भी बारह पॉइंट छह पाँच रुपये की गिरावट देखने को मिली। आई एक्स की बात करें तो पाँच पॉइंट जीरो पाँच रुपये की गिरावट यहाँ पर हमें नजर आई और लिप्का लैब्स की बात करें तो यहाँ पर इक्कीस पॉइंट छह पाँच रुपये की गिरावट हमें देखने को मिली। इसके बाद FIIs और DIIs के डेटा को एनालाइज करें तो यहाँ पर FIIs ने केस सेगमेंट में यहाँ पर हमें सेलिंग देखने को मिली पंद्रह सौ सत्तानवे पॉइंट आठ चार करोड़ रुपए की। तो अभी भी मार्केट में FIIs की सेलिंग जारी है। DIIs के, के सेगमेंट में नज़र डालें तो यहाँ पर बाइंग देखने को मिली उनतीस सौ छः पॉइंट चार छः करोड़ रुपए की। इसीलिए यहाँ पर मार्केट में थोड़ी बहुत हमें स्ट्रेंथ देखने को मिली और यहाँ पर इंडेक्सेज में पॉजिटिव साइन देखने को मिला था। FIIs ने इंडेक्स फ्यूचर सेगमेंट में भी छह सौ छब्बीस पॉइंट चार पाँच करोड़ रुपए की सेलिंग देखने को मिली। तो यहाँ पर FIIs कंटिन्यूसली सेलिंग कर रहे हैं, इसलिए मार्केट में वो स्ट्रेंथ हमें नहीं मिल पा रही है। केवल यहाँ पर DIIs की तरफ से बाइंग आ रही है, इसलिए मार्केट को थोड़ा बहुत सपोर्ट मिल रहा है। FIIs के इंडेक्स ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन में यहाँ पर जरूर थोड़ी बहुत बाइंग FIIs की तरफ से देखने को मिली है और यहाँ पर ये बाइंग पाँच हज़ार दो पॉइंट दो तीन करोड़ रुपए की देखने को मिली थी। इंडेक्स ऑप्शन सेगमेंट में यहाँ पर अच्छा सपोर्ट FIIs की तरफ से मिला। यहाँ पर FIIs के स्टॉक फ्यूचर की बात करें तो यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस पॉइंट पाँच सात करोड़ रुपए की बाइंग देखने को मिली। FIIs की तरफ से स्टॉक ऑप्शन में भी दो सौ इकचालीस पॉइंट जीरो तीन करोड़ रुपए की बाइंग देखने को मिली। तो यहाँ पर स्टॉक में फ्यूचर एंड ऑप्शन दोनों सेगमेंट में FIIs की तरफ से बाइंग आ रही है, इसलिए यहाँ पर मार्केट को थोड़ा बहुत सपोर्ट मिला था और यहाँ पर मार्केट ने पॉजिटिव साइन दिया था। ओवरऑल यहाँ पर top gainers की बात करें तो ओवरऑल top gainers में आईटीआई है, जिसने यहाँ पर चौदह पॉइंट नौ पाँच रुपए की स्ट्रेंथ दिखाई है। ग्रीनलम इंडस्ट्रीज ने भी यहाँ पर इकतीस पॉइंट दो पाँच रुपए की स्ट्रेंथ दिखाई है और यहाँ पर इंटरग्लोब एवीआई ने एक सौ सत्तर पॉइंट पाँच पाँच रुपये की तेजी दिखाई है और टोरेंट फार्मा ने भी यहाँ पर दो सौ छियासठ पॉइंट एक पाँच रुपये की तेजी दिखाई है। ओवरऑल top losers की बात करें तो यहाँ पर डायनप्रो आरई ने सिक्स पॉइंट एट फाइव रुपये की गिरावट देखने को मिली। अपोलो सिंदूरी में भी हमें वन हंड्रेड वन फाइव की गिरावट देखने को मिली। सीक्वेंट साइंटिस्ट में भी हमें चौदह पॉइंट दो पाँच रुपये की गिरावट देखने को मिली और डीएफएम फूड्स में भी ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव फाइव रुपये की गिरावट देखने को मिली। ओवरऑल top losers की लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद हम ग्लोबल मार्केट के क्लोजिंग को देखें तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन ऑफ मई 2022 को ग्लोबल मार्केट की जो क्लोजिंग आई है वो भी यहाँ पर हमें पॉजिटिव साइन दे रही है। यहाँ पर एस जी एक्स निफ्टी ने 76 पॉइंट की स्ट्रेट पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। निकेई की बात करें तो निकेई ने भी यहाँ पर दो सौ पंद्रह पॉइंट नौ सात पॉइंट की स्ट्रेट पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। ताइवान वेटेज की बात करें तो यहाँ पर दो सौ अठारह पॉइंट आठ एक पॉइंट की स्ट्रेट पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। स्ट्रेट टाइम्स की बात करें तो चौबीस पॉइंट दो छः पॉइंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। तो ओवरऑल यहाँ पर ग्लोबल मार्केट ने पॉजिटिव साइन दिखाया है। तो इंडियन मार्केट में भी पूरे पूरे चांसेज है कि आज के दिन यहाँ पर मार्केट पॉजिटिव मोमेंटम में रह सकता है। Commodities and currencies segment की बात करें तो यहाँ पर क्रूड ऑयल में भी हमें तेजी देखने को मिली और यहाँ पर तीन सौ बत्तीस रुपये की प्राइस से यहाँ पर क्रूड ऑयल में तेजी नजर आई। नेचुरल गैस ने भी यहाँ पर छह पॉइंट एक जीरो रुपये की तेजी दिखाई। गोल्ड ने भी यहाँ पर एक सौ एक रुपये की तेजी दिखाई और इसके साथ साथ सिल्वर ने भी दो सौ पैंसठ रुपये की तेजी दिखाई है। तो ओवरऑल यहाँ पर देखिए तो कमोडिटी सेगमेंट में भी हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। इसके बाद करेंसी सेगमेंट को देखें तो यहाँ पर यूएस डॉलर के मुकाबले इंडियन रुपीस में भी यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो फाइव रुपये की स्ट्रेंथ देखने को मिली। यहाँ पर जो प्राइस इंडिकेशन है वो seventy seven point five eight rupees है। और यहाँ पर यूरो के कंपैरिजन में इंडियन रुपीज़ को देखें तो यहाँ पर eighty three point two seven rupees की प्राइस है और यहाँ पर इसमें भी हमें जीरो पॉइंट फोर नाइन रुपये की स्ट्रेंथ देखने को मिली है। पौंड से कंपेयर करें तो यहाँ पर पौंड से भी जीरो पॉइंट जीरो तीन रुपये की यहाँ पर स्ट्रेंथ देखने को मिली है और यहाँ पर प्राइस जो निकल कर आ रही है वो ninety seven point seven one rupees है। जापानीज येन के मुकाबले यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कोई भी स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिली और यहाँ पर जो प्राइस निकल कर आ रहा है जीरो पॉइंट सिक्स वन की प्राइस अभी भी बनी हुई है। कुछ एक परसेंटेज में यहाँ पर चेंजेस हमें देखने को मिला है तो वो यहाँ पर पॉजिटिव साइन हमें दिखा रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पर करेंसी सेगमेंट में भी स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। stock in action की बात करें तो यहाँ पर आप intraday में इन स्टॉक्स पर नज़र रख सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। यहाँ पर रिलायंस ने चौबीस पॉइंट नौ जीरो रुपये की की गिरावट दिखाई है तो यहाँ पर आप intraday में इस पर नज़र रख सकते हैं। इंफोसिस ने भी यहाँ पर काफ़ी दिनों के बाद थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ दिखाई है और यहाँ पर इसने तेज़ी दिखाई है तेरह पॉइंट पाँच जीरो रुपये की। H D F C bank की बात करें तो H D F C bank में भी लगातार वीकनेस के बाद thirty seven point nine zero रुपये की तेज़ी देखने को मिली है। और टाटा स्टील की बात करें तो यहाँ पर टाटा स्टील ने भी बावन पॉइंट नौ जीरो रुपये की तेज़ी दिखाई है। तो आप यहाँ पर इन स्टॉक्स पर intraday में नज़र रख सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। दोस्तों that's all for today and मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में अगले वीक में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।